नमस्कार गुट्टी की पोटली यूट्यूब में आपका हार्तिक स्वागत है इसमें आप देख रहे हैं यूट्यूब पर गुट्टी की पोटली आज मैं आपके लिए एक रंग का डिजाइन लेकर आई हूँ इस डिजाइन का प्रियोग आप बॉर्डर पर करें जेंट स्वेटर पर करें लेटिस काडिगन पर करें ये एक लेस पैक्टन है और ये बनाना बहुत आसान है दिखने में जितना सुन्दर है बनाने में ये उतना ही आसान है इस डिजाइन में मैंने केवल सीथे और उल्टे फंदों का प्रियोग्या है अगर आप केवल सीथा और उल्टा बनाना जानते हो तो भी आप बहुत आसानी से इस डिजाइन को बना सकते हो तो आएए आप हम डिजाइन बनाना शुरू करते हैं ये डिजाइन केवल 5 फंदों का डिजाइन है और दो स्लाइम में ये डिजाइन खतम हो जाएगा पांच के मर्टिपल में फंदे डालेंगे प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा और दो फंदे हम किनारे के डालेंगे तो आएए अब हम डिजाइन बनाना शुरू करते हैं बैक साइट पर देखने से ये डिजाइन बिल्कूल सिंपल तरीक्य का लगता है तो आएए अब हम डिजाइन बनाना शुरू करते हैं डिजाइन बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पांच के मर्टिपल में फंदे डाले हैं प्लस दो फंदे एक्स्ट्रा और दो फंदे हमारे किनारे के पांच, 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 दो फंदे एक्स्ट्रा और दो फंदे किनारे के ये फंदा हमारा किनारे का हमारा डिजाइन यहाँ से शुरू होता है दो फंदे उल्टे एक, दो यहाँ पर हम एक फंदा सीथा बनाएंगे एक फंदा हम बिना बुने उल्टा उतारते हुए स्किप करेंगे और एक फंदा सीथा एक बार सीथी साइट से हमने अपना डिजाइन बना लिया अब हम फिर से डिजाइन रिपीट करेंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा सीथा एक फंदा हम स्किप करेंगे और एक फंदा हम सीथा बना लेंगे दिजाइन दूसरी बार कंप्लीट हो गया अब हम फिर से डिजाइन बनाएंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा सीथा एक फंदा हम स्किप करेंगे एक फंदा सीथा डिजाइन हमने फिर से कंप्लीट कर लिया ये दो फंदे हमारे एक्स्ट्रा एक दो ये हमारा किनारे का फंद सीथी साइट से हमने अपनी रो नमबर एक कम्प्लीट कर ली है अब हम रॉंग साइट से रो नमबर दोपनाएंगे दो फंदे सीथे एक दो और तीं फंदे हम उल्टे मनाएंगे एक ये जो फंदा हमने पिछली बार नहीं मनाया इसको हम इस बार मनालेंगे दो तीन रॉंग साइट से एक varit हमने डिजाइन कम्प्लीट कर लिया अब हम डिजाइन रिपीट करेंगे दो फंदे सीथे और तीन फंदे उल्टे एक दो तीन फिर से दो फंदे सीधे और तीन फंदे उल्टे एक दो तीन यह हमारे एक्स्ट्रा दो फंदे दो फंदे सीधे और यह हमारा किनारे का फंदे एक पार हमने अपना डिजाइन कम्प्लीट कर लिया है इसके उपर हम फिर से अपनी रो नमबर एक बनाएंगे दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा एक फंदा स्किप किया फिर से एक फंदा सीधा एक बार डिजाइन कम्प्लीट हो गया अब दूसरी बार डिजाइन दो फंदे उल्टे एक फंदा सीधा एक फंदा स्किप करेंगे एक फंदासी दो बार डिजाइन बना लिया हमने इसे तरह से बनाते हुए हम अपने डिजाइन को जितना मर्जी हम अपनी डिजाइन को जितना मर्जी इस साइड बना ले जितना मर्जी हम उपर की तरफ बना लें, डिसाइन केवल इतना ही है, इसके बाद हमको हर बार रो नमबर एक तो एक तो ही हमको रिपीट करना है